Hello friends, I am Apriti, welcome back to our channel Plantss Space. आज हम आपसे एक डिफरेंट टॉपिक पर बात करेंगे जो होगा बी के बारे में। Blue Banded Bee की डिफरेंट स्पीशीज़ होती हैं, जिनमें से ये एक है। ये भी Blue Banded Bee है, इसका नाम है Amegilla Cingulata. तो आज हम इसी के बारे में बात करेंगे। हमने आज से पहले Blue Bee कभी भी नहीं देखी थी, तो सोचा आपसे शेयर करते हैं। ये वीडियो अभी लगभग एक दो महीने पहले का है, हम आपसे शेयर नहीं कर पाए थे, तो सोचा आज शेयर करते हैं, क्योंकि हमने ही फर्स्ट टाइम देखी थी, तो शायद आपने भी ये फर्स्ट टाइम ही देखी होगी, और अगर नहीं देखी है तो अब ज़रूर देखिएगा, अपने आसपास इसको नोटिस कीजिएगा, हो सकता है ये आपके गार्डन में भी आती हो। तो ये अमेरिका की नेटिव होती है और अमेरिका की थर्टी परसेंट जो फसल होती है उसमें इनका योगदान होता है, यानी कि थर्टी परसेंट फसल में इन्हीं का ही योगदान होता है। वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा इसको एक बहुत ही अच्छे पॉलिनेटर की तरह माना जाता है। ये एक बज़ पॉलिनेटर है, यानी कि ये जब फूलों पर बैठती है तो बज़ पॉलिनेशन करती है, यानी कि कंपन करती है फूलों पर बैठकर, तो पॉलिनेशन होता है। तो ये जो इसका फेवरेट जो फ्लावर होता है वो लेवेंडर होता है, लेकिन हमारे यहाँ पर इतना ज़्यादा लेवेंडर नहीं होता है। जहाँ पर खेती होती है वहाँ पर ही ज़्यादा लेवेंडर होता है, जो कि पर्पल कलर का फूल आपने देखा ही होगा। तो जो लेवेंडर के अलावा ये वैसे बेजिल पर भी बहुत आती है, तुलसा जी का जहाँ पर प्लांट्स होते हैं वहाँ पर, नींबू के पौधे पर बहुत ज़्यादा आती है। और जब इसको भूख लगती होगी फिर तो ये किसी भी फूल पर जाकर भूख अपनी मिटाती होगी। लेकिन इसका जो फेवरेट फ्लावर है वो लेवेंडर है। और वैसे आप अगर बेजिल के प्लांट्स आपने लगाए हुए हैं तो आपके गार्डन में ये हो सकता है आती हो, तो अब से आप ज़रूर नोटिस कीजिएगा। तो ये जो है ये देखने में तो बहुत क्यूट है और इसकी एक पहचान है, जो इसमें मेल्स होते हैं तो उसमें ये जो फाइव स्ट्रिप्स हैं, जो कि इस पर ब्लू कलर की स्ट्रिप्स जो आप देख रहे हैं ये फाइव होती हैं, और जो इसमें फ़ीमेल्स होती हैं उसमें फोर होती हैं। तो ये एक फ़ीमेल है क्योंकि इस पर फोर स्ट्रिप्स हैं ब्लू कलर की, जो इस पर लाइनिंग बनी हुई है वो फोर हैं, तो फोर हैं तो फीमेल है, और फाइव स्ट्रिप्स होती हैं तो ये मेल होता है। तो ये जो होती हैं ये ज़्यादा एग्रेसिव नहीं होती हैं, क्योंकि जैसे नॉर्मल मधुमक्खियाँ होती हैं वो काफ़ी ज़्यादा एग्रेसिव होती हैं, और इसमें स्टिंग होता है, यानी कि डंक होता है, लेकिन ये डंक इतनी जल्दी नहीं मारती है। बहुत ज़्यादा आप इसको परेशान करेंगे तभी ये आपको डंक मारेगी। तो स्टिंग होता है, लेकिन ये इज़ इतनी ज़्यादा एग्रेसिव नहीं होती है जैसे दूसरी मधुमक्खियाँ होती हैं। इसकी एक खासियत है जो कि बहुत सर्च करने पर हमें पता चला है। ये सब बातें हमें पहले से नहीं पता होती हैं, ये ढूंढना पड़ता है, इसके बारे में जानकारी निकालनी पड़ती है तभी पता चलता है, क्योंकि आप लोगों से शेयर करना होता है जैसे डिफरेंट कोई टॉपिक है तो। तो एक तो ये शहद नहीं बनाती है, ये काफ़ी सर्च करने के बाद हमें पता चला है। देखने में ये मधुमक्खी जैसी है, लेकिन ये मधु यानी कि शहद नहीं बनाती है, हनी नहीं बनाती है और ना ही इनके छत्ते होते हैं। ये मिट्टी में अपना घर बनाती हैं, मिट्टी की जो ब्रिक्स होती हैं वहाँ पर ये घर बनाती हैं और इसमें ये सॉलिटरी सॉलिटरी बीज़ होती हैं, यानी कि ये अकेला रहना पसंद करती हैं। इनकी जो फीमेल होती हैं वो अपना अपना अलग अलग घर बनाती हैं मिट्टी में, यानी कि जैसे आपने वो छत्ता जो होता है हमारे यहाँ पर मधुमक्खी का, वैसा नहीं होता है, ये एक साथ नहीं रहती हैं। हमारे यहाँ की मधुमक्खियों की तरह ये अलग अलग अपना अपना घर बनाकर रहती हैं। और ये सारी बातें हमने इसके बारे में पता की हैं और आपसे शेयर की हैं। तो काफ़ी ज़्यादा मेहनत लग जाती है इस तरह की वीडियोज़ में और थोड़ी डिफरेंट जानकारी देना आपको अच्छा लगता है। जैसे कि हमने तितली बनना आपको दिखाया हुआ है, ओलियंडर हॉक मॉथ बनना भी आपको दिखाया हुआ है, जो कि कैटरपिलर होते हैं, एक तरह के लार्वा होते हैं, प्लांट्स को खा जाते हैं लेकिन इतना ज़्यादा नहीं खाते हैं। तो वीडियो आप ज़रूर देखिएगा। और बुलबुल के अंडे और बहुत सारी हमने वीडियो आपसे शेयर की हुई है इस तरह की, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएंगी, तो आप ज़रूर चेक कीजिए। ये मक्खियाँ स्प्रिंग सीज़न में और समर सीज़न में ही बाहर उड़ती हैं। वैसे जो छोटी मक्खियाँ होती हैं, जब सर्दियाँ स्टार्ट होती हैं तो वो अपने घर में बंद हो जाती हैं और जो बूढ़ी मक्खियाँ होती हैं वो सर्दियों में ज़्यादा ठंड की वजह से मर जाती हैं। तो ये भी, इसकी भी शायद एज पूरी हो चुकी है। ये हमें ज़मीन पर पड़ी हुई मिली थी और ये उड़ नहीं पा रही है। काफ़ी हमने इसको पौधों पर रखा लेकिन ये नहीं उड़ी और हमने इसको बिल्कुल परेशान नहीं किया है। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए और कोई क्वेरी है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछिए प्लांट से रिलेटेड, हम उसका आंसर करने की पूरी कोशिश करेंगे। Thank you.